नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे AIIMS BSc nursing या पैरामेडिकल के लिए जो आप एंट्रेंस एग्जामिनेशन दे रहे हैं तो उसमें आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उसके लिए जो आपका सेंट्रल का आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट है, जो CAST CERTIFICATE है, वो किस डेट से किस डेट के बीच में बना हुआ होना चाहिए। काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका पहले का बना हुआ है तो वो उस उम्मीद में है कि हमारा ये वैलिड रहेगा, तो ऐसा नहीं होने वाला है। AIIMS के द्वारा जो प्रोस्पेक्ट जारी किया गया है उसमें क्लियरली डेट मेंशन की गई है। अगर उस डेट के बीच में आपका बना हुआ तो ही वैलिड होगा, अदरवाइज आपका इनवैलिड माना जाएगा। चाहे आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम पे आपने कोई सी भी कैटेगरी सेलेक्ट की हो, लेकिन अगर आप कोई सी भी कैटेगरी सेलेक्ट करके अगर आपके पास में जो कैटेगरी सेलेक्ट की है उससे रिलेटेड आपका सेंट्रल का आपका सर्टिफिकेट नहीं है, CAST CERTIFICATE, तो फिर आपको जनरल कैटेगरी में काउंट किया जाएगा। अब सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। आपकी ओबीसी कैटेगरी के, एससी एसटी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो आपका CAST CERTIFICATE है वो कब से कब तक का बना हुआ होना चाहिए। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं जो आपका रिजर्वेशन है। रिजर्वेशन क्राइटेरिया आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओबीसी कैटेगरी के अगर आप कैंडिडेट हैं तो आपको 27% आपको रिजर्वेशन मिलेगा। एससी कैटेगरी के लिए 15% और एसटी के लिए 7.5% और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 10% आपका रिजर्वेशन क्राइटेरिया यहाँ पे रखा गया है। बाकी की जो सीटें रहेगी आपकी, जो वो सीटें आपके जनरल कैटेगरी के लिए वैलिड रहेगी। अब यहाँ पे बात करें कि आपका ओबीसी में दो कैटेगरी होती है, एक होती है ओबीसी क्रीमीलेयर और दूसरी होती है ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर। तो जो नॉन क्रीमीलेयर कैटेगरी के जो कैंडिडेट है उन्हीं को ही रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलता है और जो क्रीमीलेयर कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं उन्हें रिजर्वेशन का फ़ायदा नहीं मिलता है। अब यहाँ पे अगर बात की जाए कि जो आपका सर्टिफिकेट है वो कब से कब तक किस डेट का बना हुआ होना चाहिए, सबसे पहले ओबीसी कैटेगरी की अगर बात करें तो यहाँ पर आपकी डेट दी गई है, कौन से कोर्सेज के लिए किस डेट का बना हुआ होना चाहिए। तो सबसे पहले अगर बीएससी नर्सिंग कोर्स की अगर बात करें तो बीएससी नर्सिंग कोर्स का आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन वो 8 जून को कंडक्ट करवाया जाएगा 2024 को। और आप ओबीसी एनसीएल कैटेगरी से, नॉन क्रीमीलेयर कैटेगरी से अगर बिलोंग करते हैं तो आपका 9/6/2023, डेट अच्छे से सुन लीजिए, 9/6/2023 से लेके 8/6/2024 के बीच में अगर आपका ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर कैटेगरी का सेंट्रल का सर्टिफिकेट बना हुआ है तो आप रिजर्वेशन का फ़ायदा आपको मिलेगा। तो ये तो बात हो इस डेट के बीच में, अगर इस डेट से एक दिन पहले भी बना हुआ है वैलिड नहीं होगा, और इस डेट के एक दिन बाद का भी बना हुआ तो भी वैलिड नहीं होगा। जो इश्यू डेट है वो आपकी 9/6/2023 से लेकर 8/6/2024 के बीच में आपकी इश्यू डेट है वो आपके सर्टिफिकेट के ऊपर मेंशन होनी चाहिए।
अब नेक्स्ट है यहाँ पे पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के जो कैंडिडेट है उनका एग्जाम 22 जून को कंडक्ट करवाया जाएगा। ये टेंटेटिव डेट है, हो सकता है कि आपके एग्जाम डेट में चेंजेस भी कर दिया जाए, अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं है, लेकिन जो प्रोस्पेक्ट जारी किया गया उसके अकॉर्डिंग आपकी एग्जाम डेट ये रहने वाली है। पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के ओबीसी नॉन क्रिमिनल कैंडिडेट के लिए तेईस छः दो हज़ार तेईस से लेके बाईस छः दो हज़ार चौबीस के बीच में आपका जो सेंट्रल का ओबीसी एनसीएल का सर्टिफिकेट है वो डेट, ये डेट आपकी मेंशन होनी चाहिए। पैरामेडिकल वाले स्टूडेंट हैं उनका बाईस जून को एग्जाम होगा, तेईस छः दो हज़ार तेईस से लेके बाईस छः दो हज़ार चौबीस के बीच में ये डेट आपके ओबीसी एनसीएल जो नॉन क्रिमिनल का CAST CERTIFICATE है, स्टेट का अलग होता है दोस्तों, सेंट्रल का अलग होता है। स्टेट वाला वैलिड नहीं होगा, मैं पहले ही आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये कन्फ्यूजन भी रहती है कि सर हमारे पास स्टेट का हम राजस्थान के हैं या हम दिल्ली से हैं, हरियाणा से, तो हमारे पास में वहाँ का बना हुआ है तो क्या वो वैलिड रहेगा। स्टेट का CAST CERTIFICATE अलग बनता है, सेंट्रल का CAST CERTIFICATE अलग बनता है। अगर स्टेट की कोई भी वैकेंसी होती है या किसी भी तरीके का अगर रिजर्वेशन लेना हो तो स्टेट में आपका वो वैलिड रहेगा, और जो सेंट्रल की तरफ से आपका कोई भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो, कोई भी वैकेंसी हो, कोई भी योजना होती है तो उसके लिए आपका सेंट्रल का लगता है। तो AIIMS क्या है, एक सेंट्रल इंस्टीट्यूट है, ऑल ओवर इंडिया से सभी इंस्टीट्यूट, सभी कैंडिडेट पार्टिसिपेट करते हैं, हर एक स्टेट का कैंडिडेट पार्टिसिपेट करते हैं, तो ये सेंट्रल का होता है। तो इसके लिए आपको सेंट्रल का आपको बनवाना होगा, और ये आप बनवा सकते हो किसी भी कंप्यूटर शॉप पे जाके, जो ई मित्र शॉप बोलते हैं वहाँ पे जाके आप बनवा सकते हो, वो आपकी सारी प्रक्रिया है, वहाँ पे आपको बना देंगे। या आपकी जो तहसील होती है वहाँ पे भी जाके आप अपना जो सेंट्रल का सर्टिफिकेट है वो बनवा सकते हो। तो ये डेट तो हो गई आपके ओबीसी के लिए, ओबीसी नॉन क्रिमिनल कैटेगरी के लिए। अब बात करते हैं एससी एसटी के लिए। तो एससी एसटी के लिए कोई स्पेशल डेट नहीं दी गई है कि इस डेट से इस डेट के बीच में बना हुआ होना चाहिए। आपका अगर पुराना बना हुआ है, एससी और एसटी कैटेगरी से बिलोंग करता है, लेकिन वो सेंट्रल का बना हुआ होना चाहिए, वो आपका वैलिड रहेगा। इसमें कोई ऐसी डेट नहीं है कि इस डेट से इस डेट के बीच में बना हुआ होना चाहिए, पुराना है तो भी वैलिड रहेगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं जो आपका ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है उसके लिए। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए अलग डेट दी गई है। बी एस सी नर्सिंग के स्टूडेंट है और आपका जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए जो इशू डेट दी गई है वो है एक चार दो हज़ार चौबीस से लेके आठ छः दो हज़ार चौबीस के बीच में आप बी एस सी नर्सिंग के स्टूडेंट हैं तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए इस डेट के बीच में आपका सेंट्रल का CAST CERTIFICATE बना हुआ होना चाहिए। पोस्ट बेसिक बी एस सी नर्सिंग के लिए एक चार दो हज़ार चौबीस से लेकर बाईस छः दो हज़ार चौबीस के बीच में डेट मेंशन होनी चाहिए आपके CAST CERTIFICATE के ऊपर। बी एस सी पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए एक चार दो हज़ार चौबीस से लेकर बाईस छः दो हज़ार चौबीस के बीच में ये डेट, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए क्योंकि ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। काफ़ी सारे स्टूडेंट के ये डाउट आ जाता है कि सर हमारे पास ये वाला सर्टिफिकेट है, क्या ये वैलिड रहेगा? सेंट्रल का बना हुआ होना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये डाउट आपके नहीं रहना चाहिए। और आपने अगर फॉर्म फिल किया है और आपने E W S, O B C, S C S T जो भी कैटेगरी आपने फिल की है तो उसका सेंट्रल का बना हुआ होना चाहिए, स्टेट का वैलिड नहीं होगा। वो फिर आपको जनरल, ऐसा नहीं है कि अगर आपने फॉर्म में फिल कर दिया, आपने S C S T O B C E W S category और आपने जब एग्ज़ाम दिया आपका सिलेक्शन हो गया और आपके पास में CAST CERTIFICATE नहीं है, तो ऐसा नहीं कि आपका सिलेक्शन रिजेक्ट, आपको फिर जनरल कैटेगरी में काउंट किया जाएगा। तो ये डाउट भी आपको यूट्यूब पे कहीं भी नहीं मिलेगा, ये डाउट रहता ही है अधिकतर कैंडिडेट के, लेकिन फिर आपको जनरल कैटेगरी में काउंट कर लिया जाएगा और उसी के अकॉर्डिंग फिर आपकी मेरिट लिस्ट में नाम आएगा और उस मेरिट लिस्ट के बेसिस पे ही फिर आपकी जो रैंक है वो आपकी डाउन हो जाएगी। तो ये डेट आपके लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। I hope आपके जो भी CAST CERTIFICATE से रिलेटेड डाउट थे वो सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अब आपको जो भी बेसिक रजिस्ट्रेशन लेके फाइनल रजिस्ट्रेशन, आरयूसी कोड या जो भी AIIMS BSc nursing paramedical से रिलेटेड जो भी डाउट है, आपके सीट मैट्रिक्स से रिलेटेड, वो सारे वीडियोस मैंने AIIMS BSc nursing paramedical playlist बना रखी है 2024 के लिए, उसमें सारे वीडियोस अवेलेबल है, वो वीडियो आप जरूर देखिए, आपके सारे डाउट वहाँ से क्लियर हो जाएंगे, आपको इधर उधर भटकने की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि सर प्रिपरेशन कैसे करें। तो प्रिपरेशन करने के लिए दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ई बुक्स प्रोवाइड करवा रखी है। सबसे most important objective book, Hindi medium के लिए डिफरेंट लिंक है, English मीडियम कैंडिडेट के लिए डिफरेंट लिंक दे रखा है। अगर आप वो दोनों ही अच्छे से फॉलो कर लेते हो तो डेफिनेटली आप अपने लिए एक सीट कंफर्म कर लोगे। हिंदी मीडियम कैंडिडेट हैं उनके लिए भी सेम इसी तरीके की ये e-, ई बुक आपको प्रोवाइड की गई है। ये ईजी, मीडियम, डिफिकल्ट तीनों लेवल के क्वेश्चन इसमें कंपाइल किए गए हैं। अगर आपका पेपर है वो मीडियम टू डिफिकल्ट लेवल का आता है तो सारे क्वेश्चन एज it is इसमें से देखने को मिलेंगे। अगर आपने इसको अच्छे से फॉलो कर लिया, PHYSICS CHEMISTRY BIOLOGY का एक भी क्वेश्चन इससे बाहर देखने को नहीं मिलेगा, सारे का सारे क्वेश्चन इसमें से देखने को मिलेंगे। विगत वर्षों में जिन कैंडिडेट ने अच्छे से इनको फॉलो किया वो ऑलरेडी AIIMS BSc nursing या पैरामेडिकल में अपना एडमिशन वो ले चुके हैं और वहाँ से वो अपना जो कोर्स है वो कम कर रहे हैं। अवेल करने के लिए चाहे आप ऑब्जेक्टिव बुक ले, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ले, सारा सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लैंग्वेज के अकॉर्डिंग प्रोवाइड करवा रखे हैं, सेपरेट सेपरेट लिंक है, तो आप अवेल कर सकते हैं। अवेल करने की प्रोसेस बिल्कुल सभी की सेम है। जैसे कि आपको ये हिंदी मीडियम कैंडिडेट है उनके लिए आपको ऑब्जेक्टिव बुक अवेल करनी है, तो जैसे आप लिंक पे क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस आएगा, आपको बाय now पे क्लिक कर देना, ये बाय now का आपको दिखाई दे रहा होगा। फिर आपके सामने इस तरीके से कुछ इंटरफेस आएगा, इसमें अपनी डिटेल फिल करनी है। पहले यहाँ पे फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और अपनी एक्टिव ईमेल आईडी यहाँ फिल करनी है, फिर कॉन्टैक्ट डिटेल, फिर रिव्यू एंड पे पे आपको क्लिक कर देना है। ईमेल आईडी आपकी बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए। फिर जैसे ही आप रिव्यू एंड पे पे क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप अपनी ऑब्जेक्टिव हिंदी मीडियम कैंडिडेट के लिए तीनों सब्जेक्ट के लिए दोनों क्लासेज की थ्री इन वन ये ई बुक है हिंदी मीडियम के लिए, ये आप अवेल कर रहे हैं। तो यहाँ पे मेक पेमेंट पे आपको क्लिक करना है। जैसे मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे इस तरीके से आपके पेमेंट के सारे ऑप्शन आ जाएंगे। अब यहाँ पे आप कोई सा भी पेमेंट ऑप्शन चूज कर सकते हैं। यहाँ पे आपके भीम, यूपीआई, या आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम से पे कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से, debit card, net banking, wallet, सारे ऑप्शन अवेलेबल करवा रखे हैं। अब जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे सारे आपके यूपीआई पेमेंट मेथड है, गूगल पे, पेटीएम, भीम यूपीआई, कोई सा भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे नेक्स्ट डेबिट कार्ड से चूज़ करते हो तो इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा, अपने आप कार्ड डिटेल फिल करके आप पेमेंट कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट है, आप यहाँ पे इस तरीके से कोई सा भी credit card, debit card, net banking, कोई भी मेथड हो जो भी आपके पास में आप इजी टू यूज़ हो, वो आप पेमेंट मेथड है यहाँ से चूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से आप कोई भी हो, चाहे मॉक Test Paper हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हो, ऑब्जेक्टिव बुक्स हो, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट वो अवेल कर सकते हो। इसके अलावा ये English मीडियम कैंडिडेट के लिए है, इसका भी लिंक दे रखा, आप इसको भी सेम इसी प्रोसेस से अवेल कर सकते हो। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपके AIIMS नर्सिंग के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है हिंदी मीडियम के लिए, ये PHYSICS के हैं, ये CHEMISTRY के आपके, और ये AIIMS नर्सिंग के लिए CHEMISTRY के, ये AIIMS Paramedical के लिए हैं, ये AIIMS नर्सिंग के BIOLOGY के। तो इस तरीके से आपको सारे हर एक सब्जेक्ट वाइज आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। पैरामेडिकल के लिए भी दे रखे हैं यहाँ पे, ये पैरामेडिकल के हैं, यहाँ पे जीव विज्ञान की हिंदी लैंग्वेज के लिए, पैरामेडिकल के आपके English वाले जो कैंडिडेट उनके लिए, PHYSICS के हैं English लैंग्वेज के लिए, CHEMISTRY के हैं English लैंग्वेज में। तो ये लैंग्वेज वाइज आपको सारा स्टडी मटेरियल है वो प्रोवाइड करवा रखा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं नर्सिंग English मीडियम के जो कैंडिडेट उनके लिए ट्वेंटी ईयर्स के previous year question paper physics के लिए है। यहाँ पे जो आपका जीके का पोर्शन बीएससी नर्सिंग में पूछा जाता है, BIOLOGY के आपके two thousand five hundred previous year question important question है, जो इनमें से एज इट इज़ काफ़ी सारे क्वेश्चन है वो आपको एग्जाम में देखने को भी मिलते हैं। और ये आपकी AIIMS जनरल नॉलेज की जो e-book है ये भी आप अवेल कर सकते हो, जो आपका टेन मार्क्स का पोर्शन पूछा जाता है। तो सारा स्टडी मटेरियल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के माध्यम से प्रोवाइड करवा रखा है। आप इसको अवेल करके आप अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से कर सकते हो और इसको अगर आपने अच्छे से फॉलो कर लिया डेफिनेटली आप अपने लिए एक सीट है वो कंफर्म कर लोगे, मैं इसकी गारंटी आपको दे सकता हूँ। फिलहाल के लिए इतना ही था दोस्तों। कोई भी डाउट हो, कोई भी इशू मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे भी समय समय पर मैं अपडेट आपको प्रोवाइड करवाता रहता हूँ। और कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही था। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।